एक जंगल में चिडिया ने द्रक्त के उपर अपना घोंसला बनाया होता है चिडिया अपने दो अंडों के साथ रहती है उसी द्रक्त के दूसरी तरफ कव्वे ने भी अपना घोंसला बनाया होता है और उन दोनों की आपस में बहुत दोस्ती होती है उनके पास एक दृक्त होता है जिसके अंदर एक जहरीला सांप रहता है चिडिया को उस जहरीले सांप से भी बहुत डर लगता के हिए वो उसके अंडे न खा जाए चिडिया को जब मूख लगती तो वो अपने लिए अनाज की तलाश के लिए जाती तो कवे को अंडों की हफाज़त का बोल कर जाती कवे बेया मैं अपने लिए अनाज ढूंडने जा रही हूँ आप मेरे अंडों का ख्याल रखना ठीक है चिडिया तुम परेशान नहीं हूँ तुम जाओ मैं यहीं पर हूँ और फिर चिडिया खाने की तलाश के लिए निकल जाती चिडिया को एक जगा सेब के दरख नजर आते हैं वो एक सेब तोड़ती और अपने खोंसले की तरफ चली जाती और अराम से अपने अंडों के पास जाकर खाना खाती जब रात होती चिडिया को नीद आती तो वो अपने अंडों के उपर ही सो जाती ताके कोई भी उसका अंडा न चुरा से आज कव्वे की तबियत खराब होती है चिडिया मेरी तबिया ठीक नहीं, मैं डॉक्टर के पास जा रहा हूँ ठीक है कवे भेया, आप चले जाओ कवे के उगे हुए काफी टाइम गुजर जाता है और चिडिया को बहुत तेज भूग भी लग रही होती है ऐसा करती हूँ जल्दी से जाकर अपने लिए कुछ खाने के लिए ले आते हूँ बहुत भूग लगी है और फिर चिडिया अपने लिए खाना तलाश करने चली जाती और पीछे से जहरिला सांप आकर बुरबुल चिडिया के दोनों अंडे खा जाता है और कववा भी वापिस आ जाता है वो देखता है कि जहरिला सांप चिडिया के गोंचले के पास बैठा हुआ है और चिडिया जब अपना अनाज लेकर आती तो देखती है उसके गोंचले में तो अंडे ही नहीं होते मेरे अंडे कहा चलेगे अरे साम भीया क्या आपने किसी को मेरे घौंसले के पास आते हुए देखा है लो भला मुझे क्या पता मैं तो सो रहा था कवे भीया आपको पता है आज मैं जब अनाज लेकर वापिस आई तो मेरे अंडे घौंसले में नहीं है जडिया जब मैं डॉक्टर से वापिस आया तो मैंने इस सहरीले साम को तुम्हारे घौंसले के पास बैठा देखा था शक्त तो मुझे भी इस साम पर है लेकिन मेरे पूछने पर उसने तो साफ इनकार कर दिया जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था बुलबुल चिडिया बहुत ज्यादा उदास रहती और बस रोती रहती कव्वा अपनी दोस्त को इस तरहां परिशान देखकर एक प्लैन बिनाता है चिडिया मेरे पास एक प्लैन है इस तरहां साम को उसकी सजा जरूर मिलेगी फिर चिडिया और कव्वा दोनों जाते हैं और जाकर खलोने वाला एक अंडा खरीद कर लाते हैं जो देखने में बिलकुल असली लगता है अंडा लाकर चिडिया के गोंसले में रख देते हैं और खुद दोनों जारी के पीछे छुप जाते हैं और फिर सांप आकर जब वो अंडा खाने लगता है तो वो अंडा सांप के गले में फस जाता है उसका सांस बंद हो जाता है और वो द्रक से गिट जाता है और मर जाता है इस तरह सांप को उसकी सजा मिल जाती है